जिस तरीके से ये लोग आकर घर में बैठकर पैसा वसूल कर रहे हैं, कहीं ना कहीं ये Sangh के रास्ते से जाकर ये लोग प्रोस्टिट्यूशन चला रहे हैं। तो हम सब मिलकर इनके ऊपर एक्शन लेने का भी काम करेंगे। हमारा एक protest रखा गया है जिसमें आप सबसे अपील की जा रही है, आप लोग जमा होकर शिरकत कीजिए। आज हम सब gulbarga headlines की ऑफिस में हमारे वसीम भाई के पास सब जो जमा होकर डिस्कशन किए हैं, जिसमें Sangh जो लोग Sangh से पैसे ले रहे हैं और जिनके साथ गैर ज़रूरी और उनके घरों को जाकर उनके साथ ज़बरदस्ती की जा रही है, उनके घरों में बैठा जा रहा है, दो-दो घंटे तीन-तीन घंटे बैठकर उनके साथ मिसबिहेव किया जा रहा है और बहुत सारे औरतों के साथ गलत इस्तेमाल हो रहा है। जो लोग अगर कोई लोन दे रहा है तो उसका इनकम सोर्स क्या है पहले तो वो देखना चाहिए। और औरतों को जो लोन मिल रहा है वो टोटली बेसलेस लोन है और उसमें औरतों का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है, जिससे औरतें बहुत परेशान हो रहे हैं। जैसे कि आप सबको मालूम है, रिसेंट एक लेडीज़ ने सुसाइड करने की कोशिश की और एक लड़के ने सुसाइड किया है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर बहुत सारे लोगों के साथ गलत हो रहा है और हम सब मिलकर इसके ऊपर जो भी लीगल कार्रवाई हो सकती है, जिस तरीके से ये लोग आकर घर में बैठकर पैसा वसूल कर रहे हैं और ये जो प्रोस्टिट्यूशन चला रहे हैं ये लोग, कहीं ना कहीं ये Sangh के रास्ते से जाकर ये लोग प्रोस्टिट्यूशन चला रहे हैं। तो हम सब मिलकर इसकी लीगल कार्रवाई भी करेंगे और इनके ऊपर इनके ऊपर एक्शन लेने का भी काम करेंगे। हमारा एक protest रखा गया है जिसमें आप सबसे अपील की जा रही है, आप लोग जमा होकर शिरकत कीजिए, क्योंकि ये जो Sangh का काम चल रहा है ये हराम काम हो रहा है। और आज हम लोग जो घरों में बैठे हैं और हमारे साथ जो नहुसियत फैल रही है, ये कहीं ना कहीं ये Sangh की वजह से, ये ब्याज की वजह से हम लोग, बहुत सारे लोग पांच वक्त के नमाजी नहीं है। क्यों नहीं है? हम ये हराम का पैसा खा रहे हैं, सूद का पैसा खा रहे हैं, तो हमारे तरफ से, हमारे अंदर से ईमान की कमज़ोरी आ रही है। तो हमें इस इस चीज़ों से दूर होना है और ये जो गलत पैसे का इस्तेमाल किया जा रहा है इसको रोकना है और हमारे माँ और बहनों को इससे बचाना है। आप लोगों से फिर एक बार अपील कर रहा हूँ मैं, आप लोग 30 तारीख को 10 बजे तिम्मापुरी सर्कल से डीसी ऑफिस पे protest रखा गया है। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में आइए और ये जो Sangh से जो लोग परेशान हैं उनको निजात दिलाने का काम कीजिए।